गुड आफ्टरनून दोस्तों, आज हम दिखाएँगे जे जो factory लेवल के जो पाट का प्रोडक्ट बनते हैं तो उसके लिए पाट को कैसे उगाया जाता है। तो इसको उगा उगाने के लिए आप दे, देख सकते हो जो खेतों में पहले जो पाट को बड़ा करना का, करना होता है आप देखो देख रहे हो यहाँ पे उसके बाद उसको का, का, काट लेते हैं। देन उसको एक चाक में लोड कर, करके फिर उसको नेक्स्ट एक पॉइंट में डिलीवर कर देते हैं। उसके बाद उस पॉइंट में उसको एक एक करके खोल के एक एक के ऊपर सजाया जाता है। उसके बाद उसको सजाए एक यहाँ पे एक दिक्कत जो फार्मर होता है उसका होता है क्या, ये पानी से थोड़ा हल्का होता है और जब पानी के ऊपर रहेंगे ना तो सनलाइट के थोड़े सूख जाते हैं, मगर इसलिए उसको पहले कुछ प्रोसेसिंग के पहले इसको मेडिसिन दे के अच्छे से पकने के लिए रेडी हो जाता है। देन उसके ऊपर मिट्टी डालना होता है। मिट्टी डालने का यही रीज़न है जो कि पानी के ऊपर भासते हैं ना तो उसको पानी के अंदर चले जाते हैं। देन उसको उसी स्टेट में उसको पंद्रह से थर्टी डेज़ रखते हैं। और जो फार्मर होता है वो उसको चेक करते हैं एवरी पंद्रह दिन बाद जो उसे पक गया है कि नहीं। जब उसको पक के कंप्लीट हो जाता है तो एक एक करके निकालते हैं। निकालने के बाद उसको एक इंसान उसको ले लेते हैं। उसके बाद उसको बड़ी प्यार से उसको छिलकों को निकाल लेते हैं। छिलकों को निकालने के बाद उसको पानी के धो लेते हैं। देन उसको बंडल करके पीछे रख देते हैं। जब बहुत सारा एक साथ हो जाता है ना, तब एक इंसान उसको माथा के ऊपर लेके नियरेस्ट सुखाने के लिए नेक्स्ट स्टेज में भेज देते हैं। और जो पाट का जो रेस्ट स्टेज होता है, वो जो पाट का पाकाटी होता है ना, वो उसको फार्दर सुखाने के लिए भी वो भेज दिया जाता है। ये फार्मर के फार, farming के लिए भी काम पे आते हैं और कुकिंग के लिए भी वो गाँव में बहुत ज़्यादा ये यूज़ होता है। ना इसको सुखा के दिन जो पार्ट आते हैं ना, उस पार्ट को ये यहाँ पे मिल के सनलाइट के ये पूरा दिन सुखाया जाता है। जब सूख के रेडी हो जाता है तो फिर से उसको बंडल में कन्वर्ट कर दिया होता है। बंडल में कन्वर्ट करने के बाद उसको फिर से एक करके बड़ा बंडल में कन्वर्ट करके नेक्स्ट स्टेज में factory में भेजने के लिए ट्रक में लोड होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे ट्रक में लोड है। देन इस ट्रक को फिर factory में ले जाने के बाद उस factory में फिर अनलोड करना होता है। Then the next part सब प्रोसेसिंग होगा और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग दिखाएँगे।